नमस्कार, मैं Milan Patel Registered Pharmacist आपका हार्दिक स्वागत करता हूं आपकी अपनी YouTube channel health and medicine Hindi में। Aaj ke video me main aapko bacho ke dast का सुरक्षित इलाज किस प्रकार से होता है उसके बारे में बताऊंगा, तो बिना देरी किए आज के video की शुरुआत करते हैं। Bacho me dast की समस्या चिंताजनक होती है, खास करके तब जब दस्त की तीव्रता, सीवियरिटी ज़्यादा होती है, dehydration ज़्यादा होता है, ऐसे में चिंता ज़्यादा बढ़ जाती है। अगर इस कंडीशन में अच्छे से इलाज नहीं किया गया तो फिर परेशानी और ज़्यादा बढ़ सकती है। ऐसे में mainly 3 chizo पर ध्यान दिया जाता है। एक, dehydration जल्द से खत्म हो जाए, जो भी हाइड्रेशन है, जो सोल्ट है, जो इलेक्ट्रोलाइट है, उसका बैलेंस हो जाए, रिस्टोर हो जाए। दूसरा, जो भी lakshan होते हैं, जो सिम्टम्स होते हैं वो कम हो जाए, उसका ड्यूरेशन कम हो जाए। तीसरा, अगर कोई इन्फेक्शन है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, वायरल इन्फेक्शन है, तो वो भी जल्द से जल्द ठीक हो जाए। तो आइए बात करते हैं Bacho ke dast का सुरक्षित इलाज किस प्रकार से किया जाता है, ऐसे कौन-कौन से सप्लीमेंट्स है, ऐसे कौन-कौन सी दवाई है जो काफ़ी ज़्यादा सुरक्षित मानी जाती है। नंबर एक है ORS यानी कि ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशन। सबसे ज़्यादा और सबसे कॉमन अगर कोई इलाज है दस्त का, सुरक्षित इलाज, तो वो है ORS। ORS WHO यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, विश्व आरोग्य संस्था से प्रमाणित भी है। ORS क्या है? ORS salt, पानी और शुगर का एक परफेक्ट मिक्सचर है। जब भी बच्चों को diarrhea होता है, दस्त होता है, बच्चों के शरीर में से पानी चला जाता है, इलेक्ट्रोलाइट्स चले जाते हैं, शुगर सोल्ट सब चले जाते हैं, उसे वापस से रिस्टोर करने के लिए, एनर्जी वापस से रिस्टोर करने के लिए ORS दिया जाता है, ताकि दस्त भी धीरे धीरे करके कम हो जाए और जो कुछ भी पानी चला गया वापस से रिस्टोर हो जाए, प्रॉपर हाइड्रेशन मिल जाए। ORS मुख्यतः दो फॉर्म में उपलब्ध होता है, एक पाउडर फॉर्म, एक लिक्विड फॉर्म। जब भी आप पाउडर फॉर्म खरीदते हो तो घर पर आपको ORS बनाना पड़ता है। उसमें जो आप पाउडर खरीद कर आए हो उसके पैकेट पर सूचनाएं लिखी हुई होती है, उसका पालन अवश्य करना है। मोस्ट प्रोबेबली जो पैकेट होता है वो 21.8 ग्राम का होता है, जिससे 1 लीटर ORS बनता है। सबसे पहले 1 लीटर पानी को आपको उबालना है, फिर उसे ठंडा कर देना है। ज़्यादातर लोग ऐसी कोई जो कुछ भी लेंथी प्रोसेस है उसे फॉलो नहीं करते, डायरेक्टली फिल्टर का पानी ले लेते हैं। वैसे कोई प्रॉब्लम नहीं होती, लेकिन जब भी बच्चों के लिए आप ORS बनाते हो तो मेक श्योर कि जो स्टैंडर्ड प्रोसीजर है उसे फॉलो करें। 1 लीटर पानी को गर्म करें, फिर उसे ठंडा कर दे, फिर जो ये 21.8 ग्राम का पैकेट है उसे पूरे का पूरा पैकेट उस पानी में डाल दे, उसे मिक्स करें। तब तक मिक्स करें जब तक पूरा पाउडर डिजोल्व ना हो जाए। फिर थोड़े थोड़े समय अंतराल में थोड़ा थोड़ा जो ये ORS आपने बनाया है बच्चों को देते रहे, ताकि धीरे धीरे करके दस्त की तीव्रता कम हो जाए और वापस से हाइड्रेशन बच्चों के शरीर में आ जाए। अगर आप liquid form RTD ready to drink लाते हो तो फिर कोई झंझट नहीं है, डायरेक्टली आप बच्चों को पिला सकते हो। लेकिन वहाँ पर आपको स्टोरेज कंडीशन थोड़ी ध्यान में रखनी जरूरी होती है कि ये जो पैकेट होता है उसे आपको 25 डिग्री सेल्सियस से कम तापमान में ही स्टोर करना है, उससे ज़्यादा तापमान में स्टोर नहीं करना है, वरना कंटामिनेट हो जाता है, बिगड़ जाता है। जब भी बच्चों को आप ORS powder घर पर लाकर जब भी बनाकर पिलाते हो ORS या फिर डायरेक्टली आप रेडी टू ड्रिंक लिक्विड लेकर पिलाते हो, दोनों केसेस में आपको अपने डॉक्टर से, फार्मासिस्ट से, हेल्थ केयर प्रोवाइडर से बात करनी काफ़ी ज़रूरी हो जाती है। नंबर दो है जिंक सप्लीमेंट। जिंक बेहद ही आवश्यक यानी कि क्रुशियल मिनरल है जो हमारे शरीर के लिए ज़रूरी होता है। दस्त की तीव्रता को कम करने के लिए, उसके ड्यूरेशन को कम करने के लिए जिंक सप्लीमेंट दिया जाता है जो डब्ल्यू एच ओ से प्रमाणित है। अगर बच्चे की उम्र छः महीने से कम है तो जिंक सप्लीमेंट का dose 10 M G per day 10 to 14 days है। अगर बच्चे की उम्र छः महीने से ज़्यादा है तो जिंक सप्लीमेंट का dose 20 M G per day 10 to 14 days है। जिंक सप्लीमेंट बच्चों में इम्यूनिटी बढ़ाता है, साथ ही साथ रिकरेंट डायरिया यानी कि बार बार डायरिया की परेशानी होती है, डायरिया की परेशानी एक बार ठीक हो गई, दो दिन, चार दिन, पाँच दिन के बाद फिर से डायरिया की परेशानी हुई, तो इस प्रकार की जो रिकरेंट डायरिया की परेशानी है वो भी कम हो जाती है। नंबर तीन है प्रोबायोटिक्स। अगर सामान्य भाषा में समझाऊँ तो प्रोबायोटिक एक प्रकार के बैक्टीरिया ही है जिसे हम कहते हैं गुड बैक्टीरिया, बेनिफिशियल बैक्टीरिया, जो गट फ्लोरा का नेचुरल बैलेंस बनाए रखने में मदद करते हैं। जब भी बच्चों में दस्त की परेशानी होती है, खास करके रोटा वायरस यानी कि वायरल इन्फेक्शन की वजह से, तब प्रोबायोटिक को प्रीफर किया जाता है, जिसमें दो प्रकार के गुड बैक्टीरिया, बेनिफिशियल बैक्टीरिया होते हैं। एक होता है लैक्टोबैसिलस, दूसरा होता है सेकेरोमाइसिस बुलार्डी। तो यह जो बैक्टीरिया होता है जनरली बच्चों के दस्त को दूर करने के लिए सुरक्षित माने जाते हैं, पाउडर, लिक्विड और कैप्सूल फॉर्म में उपलब्ध होते हैं। इसके अलावा एक होती है एंटी डायरियल मेडिसिन जिसका नाम है लोपेरामाइड। आसानी से आपको मेडिकल स्टोर पर से बहुत ही सस्ती कीमत में मिल जाती है, लेकिन 12 साल से कम उम्र के बच्चों को कभी भी लोपेरामाइड टेबलेट नहीं देनी चाहिए, क्योंकि अगर आप 12 साल से कम उम्र के बच्चे को लोपेरामाइड टेबलेट देते हो तो उसकी सीवियर साइड इफेक्ट्स हो सकती है, जिसमें सीवियर कॉन्स्टिपेशन और इंटेस्टाइनल ब्लॉकेज तक भी हो सकता है, जिस बात का आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा जब भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन जैसे कि साल्मोनेला, शिगेला, कैम्पाइलोबैक्टर इत्यादि की वजह से दस्त की परेशानी होती है तो डॉक्टर एंटीबायोटिक भी देते हैं। बच्चों के विषय में चाहे दस्त हो या कोई भी मेडिकल कंडीशन हो, बिना डॉक्टर की एडवाइस, बिना फार्मासिस्ट की एडवाइस कभी भी बच्चों को मेडिसिन यानी कि दवाई नहीं देनी चाहिए, अपने आप से कभी भी डिसीजन नहीं लेना चाहिए। तो यह थी जानकारी बच्चों में होने वाले दस्त का सुरक्षित इलाज किस प्रकार से होता है उसके बारे में। अगर इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी सवाल है कमेंट में बेझिझक पूछिएगा। अगर कमेंट में आप अनकंफर्टेबल हो तो डायरेक्टली मुझे मेल कर सकते हो Q N A dot H M at the rate Gmail dot com पर। तो फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। आज का वीडियो ध्यान से देखने और सुनने के लिए आपका धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।